Good morning everybody. I am P.L.Nareda, Assistant Professor, and today we will study about phonetic transcription. Phonetic transcription के बारे में REET, TET, RPSC grade second और RPSC ग्रेड फर्स्ट, नेट आदि सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इस वीडियो को देखने के बाद आपको phonetic transcription पे मजबूत पकड़ होगी, इसीलिए वीडियो को अंत तक देखिए ताकि आप इन प्रतियोगी परीक्षाओं में सफलता प्राप्त कर सके। क्योंकि REET की विज्ञप्ति जारी हो चुकी है, इसलिए ये चैप्टर, ये वीडियो आपके लिए बहुत उपयोगी होगा। मेरा उद्देश्य है वे सभी छात्र छात्राएं जो इस वीडियो को देखें वो phonetic transcription पे अपनी पकड़ मजबूत कर सके। फोनोलॉजी, फोनोलॉजी का मतलब होता है स्वर विज्ञान, यानी भाषा की जो सबसे छोटी इकाई होती है स्वर, उससे संबंधित जो विज्ञान होता है वो फोनोलॉजी कहलाता है। हम यहाँ पे एक सब सेंटेंस में इसकी परिभाषा समझते हैं। Phonology deals with characteristic of speech sounds. Speech sounds, बोलने के, स्पीच मतलब बोलने के जो हमारे जो साउंड्स होते हैं, हमारे जो स्वर होते हैं, उनकी करेक्टरिस्टिक यानी उनकी विशेषताओं को बताने वाला जो सब्जेक्ट है वो फोनोलॉजी कहलाता है। It narrates how they are made, transmitted and received. Phonology में बताया जाता है किस तरह से वो उनका वर्णन किया जाता है। नरेट मतलब वर्णन किया जाता है। हाउ दे आर मेड, उनका निर्माण किस तरह से होता है, स्वरों का निर्माण किस तरह से होता है, ट्रांसमिटेड और उनका प्रसार किस तरह से होता है। जैसे हिंदू माइथोलॉजी में बताया जाता है कि जब भगवान शिव ने डमरू बजाया तो फिर उससे स्वर निकले और उन स्वरों से जो है शब्द बने, वर्ण बने और फिर भाषाएं बने। ऐसे ही यहाँ पर हम पढ़ेंगे कि किस तरह से अंग्रेजी भाषा के जो स्वर है वो बने हैं। It tells how sounds are organized in a language. Phonology में बताया जाता है कि किस तरह से एक भाषा में स्वरों की उत्पत्ति हुई है, किस तरह से भाषा में स्वर बने हैं।
Phonemes are the minimal distinctive unit of sounds. Phoneme जो होते हैं वो सबसे छोटी भेद बताने वाली यूनिट होती है साउंड की। यानी साउंड अगर उसके टुकड़े किए जाए तो उन टुकड़ों को हम फोनीम कहेंगे। They can not be further divided into smaller chunks. और फिर उन फोनीम को और छोटे-छोटे टुकड़ों में नहीं बांटा जा सकता। यानी जो फोनीम होते हैं वो साउंड के छोटे टुकड़े होते हैं, फिर हम उनके और छोटे टुकड़े नहीं कर सकते। अब इसको आप समझिए। There are 26 letters in English language but they make 44 phonemes. अंग्रेजी भाषा में 26 वर्ण होते हैं, 26 लेटर्स, लेकिन उन 26 वर्णों से 44 फोनीम्स बनते हैं, 44 स्वर बनते हैं। अब वो 26 कौन-कौन से हैं, आप सभी उन चीज़ों से अवेयर हैं। 5 are vowels, A E I O U, 21 are consonants. 26 में से, 26 में से 5 जो है वो स्वर है और 21 जो है व्यंजन है, जैसे B C D F G H J K L M N O, sorry P R P Q R S T V W X Y Z, ये 21 जो है ये व्यंजन है। Vowel is a sound produced without any obstruction. अब यहाँ पर आप समझिए किस तरह से उन 5 स्वर से और 21 व्यंजन से 44 फोनीम बनते हैं, ये आपको समझना है। Vowel is a sound, vowel ऐसा साउंड होता है प्रोड्यूस्ड विदाउट एनी ऑब्स्ट्रक्शन, जो बिना किसी ऑब्स्ट्रक्शन के उत्पन्न किया जाता है। ऑब्स्ट्रक्शन का मतलब होता है अवरोध, यानी जब हम वोवल का उच्चारण करते हैं तो हमें किसी अवरोध की जरूरत नहीं पड़ती, वे बिना किसी अवरोध के हमारे मुंह से निकल जाते हैं। देखिए, ए ई आई ओ यू, आप जब इन स्वरों को बोलते हैं तो उनको रोकने के लिए ना तो दांत ना लिप काम में आते हैं, बल्कि वो ऐसे ही निकल जाते हैं बिना ऑब्स्ट्रक्शन के। अब देखिए, They are voiced sounds, इनको वॉइस्ड साउंड्स कहा जाता है। जो वोवल होते हैं वो वॉइस्ड साउंड्स होते हैं। All sounds which are not voiced are called consonants. इन पांच साउंड के अलावा, इन पांच वर्णों के साउंड के अलावा ऑल साउंड्स, जितने भी बचे हुए साउंड्स है विच आर नॉट वॉइस्ड, जो वॉइस्ड नहीं है, आर कॉल्ड कंसोनेंट्स, उनको कंसोनेंट्स कहा जाता है। Consonants are classified according to the point of articulation. Consonants जो होते हैं उनको भी हम अलग-अलग वर्णों में, अलग-अलग वर्गों में बांट सकते हैं। यानी जैसे संस्कृत में होता है अकुह विसर्जनीय नाम कंठः, इचुयसा नाम तालु, ऋतुलसा नाम दंता, इस तरह से उनके उच्चारण स्थान बताए गए हैं। ठीक उसी तरह से यहाँ पे अंग्रेजी भाषा में भी जो कंसोनेंट साउंड है उनके उच्चारण अलग-अलग स्थानों से बताए हैं। अब हम इनको देखते हैं। सबसे पहले देखिए बायलाबियल, जिसको उभय ओष्ठ कहा जाता है। उभय ओष्ठ मतलब जो दोनों होठों से निकलते हैं। फिर उसके बाद लेबियोडेंटल, जो दंतोष्ठ हैं, यानी जो दांत और होठों से निकलते हैं। डेंटल्स जो दांतों से निकलते हैं। इंटरडेंटल्स जो पीछे के दांतों से निकलते हैं। एल्वेलर्स जो वत्सर हैं। प्लेटो एल्वेलर्स जो तालु और एल्वेलर्स से निकलते हैं। वेलर्स जो कंठ है, जो कंठ से निकलते हैं। ग्लोटल्स एक्सेट्रा जो हमारे ग्लोटल्स से निकलते हैं। एंड मैनर ऑफ आर्टिकुलेशन, यहाँ पर जो कंसोनेंट्स हैं वो उनको उच्चारण के दो तरीके बताए हैं, उनका दो भागों में विभाजन किया गया है। एक तो होता है पॉइंट्स ऑफ आर्टिकुलेशन, यानी उनके आर्टिकुलेशन का वो किस तरह से बनते हैं वो, और दूसरा जो बताया है मैनर ऑफ आर्टिकुलेशन। एक तो पॉइंट ऑफ आर्टिकुलेशन, दूसरा मैनर ऑफ आर्टिकुलेशन। यहाँ पे दो तरीके से आप इसको समझिए। आर्टिकुलेशन यानी उनका जो निर्माण है वो किस मैनर से होता है। जैसे आप इसको देखिए, स्टॉप्स जो अवरोध उत्पन्न होने के बाद उत्पन्न होते हैं, प्लॉसिव जो स्पर्श ध्वनि से उत्पन्न होते हैं, फ्रीकेटिव्स जो संघर्ष ध्वनि से उत्पन्न होते हैं, एफ्रिकेट्स, एफ्रिकेट्स वो होते हैं जो स्टॉप और फ्रिकेटिव से उत्पन्न होते हैं, यानी जिनमें रुकावट भी होती है और जिनमें संघर्ष ध्वनि भी होती है, उनसे उत्पन्न होने वाले जो स्वर होते हैं, जैसे चेयर में च, च के लिए स्टॉप भी होता है और संघर्ष भी होता है। जब हम च बोलते हैं च, तो हमें संघर्ष करना पड़ता है और संघर्ष ध्वनि निकालनी पड़ती है और स्टॉप भी रहता है। जैसे जोय, जोय में जो ज है उसके लिए संघर्ष, हमारी जो जीभ है वो संघर्ष ध्वनि निकालती है और स्टॉप भी होता है, यानी दांतों के आगे हमारी जीभ जो है वो टकराती है। फिर इसी तरह नासल्स है जो नाक से जिनकी ध्वनियाँ निकलती है, लेटरल्स जो पीछे की ओर जो जाते हैं, जब हम बोलते हैं तो हमारी जीभ पीछे की ओर जाती है, वो लेटरल्स कहलाते हैं। ट्रिल्स और ऐसे साउंड होते हैं जिनको बोलने से कंपन उत्पन्न होता है, वो ट्रिल्स कहलाते हैं। फ्लैप, जब ऐसे साउंड बोले जाते हैं तो उससे हमारी जीभ जो है फड़फड़ाती है, वो फ्लैप्स कहलाते हैं। रिट्रोफ्लेक्स और कुछ ध्वनियाँ मूर्धन्य ध्वनि होती है, साउंड्स एक्सेट्रा। ये इस तरह से साउंड्स को हमने जो कंसोनेंट्स है उनके उच्चारण को दो तरह से अध्ययन किया, एक तो पॉइंट ऑफ आर्टिकुलेशन और मैनर ऑफ आर्टिकुलेशन। इसके बाद आप देखिए the two vowel glides in English Y, ये एंड व as in yacht and well respectively are regarded as consonants. अंग्रेजी भाषा में दो वोवल ग्लिट्स है। वोवल ग्लिट्स से मतलब है वोवल के जोड़े, ग्लिट्स का मतलब होता है जोड़ा। जैसे यहाँ पे ये जे जैसा लिखा हुआ है, इसको ये की ध्वनि बोलते हैं, ये। इसी तरह से जैसे डब्ल्यू लिखा हुआ है, ये व ध्वनि है। जैसे याट और वेल, इनको कंसोनेंट्स ध्वनियाँ कहा जाता है। These vowels glides are called semi vowels. ये दोनों जो वोवल ग्लिट्स है इनको हम सेमी वोवल कहते हैं। कभी-कभी क्वेश्चन पूछा जाता है कि सेमी वोवल कौन से हैं, तो आप कंफ्यूज ना हो। ये जो ये है जैसे इन यार्ड, ये वह है जैसे इन वेल, ये सेमी वोवल्स है। यहाँ पर मैं आपको इस एक टेबल के माध्यम से समझाऊंगा कैसे कंसोनेंट ध्वनियों का उच्चारण होता है, वो कहाँ से उनका उच्चारण स्थान है, ये इस टेबल के माध्यम से आप समझिए। जैसे बाइलेबियल है, बाइलेबियल, उसमें पी और बी, एम और डब्ल्यू, ये चार ध्वनियाँ सम्मिलित है। अब जो पी है वो वॉइसलेस है। वॉइसलेस से मतलब है यानी जब हम पी बोलते हैं तो बिना किसी रुकावट के बोल देते हैं पी, लेकिन जो उसके नीचे जो बी है वो वॉइस्ड है, यानी जब हम बी बोलेंगे तो उसमें हमारा जो होठ है वो टकराएगा बी, इस तरह से हमें बोलना पड़ेगा, तो वो वॉइस्ड है। बाइलेबियल में एम जो है वो नासल ध्वनि है और ये वॉइस्ड है। ग्लिड वॉइस्ड है, डब्ल्यू जो है वह, व की जो ध्वनि है वो वॉइस्ड है। इसी तरह से लेबियोडेंटल जो ध्वनियां हैं वो फ और व ये है, जिनमें फ जो है वॉइसलेस है और व जो है वॉइस्ड है। फिर डेंटल में दो ध्वनियां सम्मिलित की गई है। डेंटल कौन कौन सी? एक तो थ जिसको हम इस तरह से लिखते हैं, और एक द। जो थ है वो वॉइसलेस है, जो द है वो वॉइस्ड है। यानी जब हम थ बोलते हैं तो वॉइसलेस और द बोलते हैं तो उसमें रुकावट पैदा होती है। फिर इसी तरह से एल्वेलर जो है उसमें T, D, S, Z, N और एल, ये छह ध्वनियां सम्मिलित की गई है। अब इन छह ध्वनियों में टी वॉइसलेस है, डी वॉइस्ड है, ये यस ये वॉइसलेस है और जेड ये वॉइस्ड है। एन ये नासल ध्वनि है और वॉइस्ड है। एन एल जो है वो लिक्विड है और वॉइस्ड है। इसी तरह से पैलेटल जो है, पैलेटल ध्वनियों में श, ज, च, ज, र और य, इन ध्वनियों को सम्मिलित किया गया है। स वॉइसलेस है, ज वॉइस्ड है, च ये वॉइसलेस है और ज ये वॉइस्ड है, र ये वॉइस्ड है और ये, ये वॉइस्ड है। इसी तरह से जो वेलर ध्वनियां हैं उनमें के, जी और ङ, इन तीन ध्वनियों को सम्मिलित किया गया है। के वॉइसलेस है, जी वॉइस्ड है, ङ ये नासल ध्वनि है और ये वॉइस्ड है। इसी तरह से जो ग्लोटल ध्वनि होती है, ग्लोटल, वो ये एच, एच जो है वो ग्लोटल ध्वनि है। ह जिसको बोलते हैं ह, जब हम ह बोलते हैं तो हमारा ग्लोटल जो है, हमारा जो कंठ जो ग्रसनी है वहाँ से ये बोला जाता है। तो ये इस तरह से हमने यहाँ पे इनके उच्चारण स्थान पढ़े। आपको मैं बताऊं कि परीक्षा में कभी-कभी उच्चारण स्थान के बारे में भी पूछा जाता है। जैसे ये पूछ लिया जाए कि एच जो ध्वनि है वह उसका उच्चारण स्थान क्या है और उसका सिस्टम किस तरह से है, तो आप कंफ्यूज ना हो। आपको ये बताना है कि ये ग्लोटल ध्वनि है, ये फ्रिकेटिव में आती है और ये वॉइसलेस है। तो इन चीज़ों को आप इस टेबल के माध्यम से याद रख सकते हैं। जैसे आपसे पूछा जाए लेबियोडेंटल स्वर, लेबियोडेंटल जो ध्वनियाँ हैं वो कौन-कौन सी है, तो यहाँ पे हमारे पास दो ध्वनियाँ लेबियोडेंटल है, फ और व, जिसमें से फ वॉइसलेस है, व वॉइस्ड है। तो ये टेबल आपके बहुत काम की है। अब आगे चलते हैं, देखिए the smallest unit of sound is called syllable. Syllable किसको कहते हैं? साउंड की जो सबसे छोटी इकाई है उसको कहा जाता है सिलेबल। अब ए डिप्थोंग, डिप्थोंग क्या होता है? A diphthong is the combination of a vowel and a glide, a sequence of two vowels. Diphthong दो वोवल से मिलके बनता है। Sequence of two vowel, sequence में आते हैं, यानी जो दो वोवल आएंगे वो लाइन से आएंगे, दोनों एक साथ आएंगे, उसको कहते हैं डिप्थोंग। एक बार RPSC में पूछा गया था कि डिप्थोंग क्या होता है, तो डिप्थोंग का मतलब है वोवल ग्लिड, यानी दो वोवल से बनता है, दो वोवल को जोड़ करके जो बनता है वो डिप्थोंग होता है। और ये सीक्वेंस में आते हैं, सीक्वेंस मतलब लाइन में आते हैं। यहाँ पर एक और चीज़ आपको बताऊं, आईपीए, आईपीए क्या होता है? International phonetic alphabet is devised by the International Phonetic Association. IPA की फुल फॉर्म क्या होती है? International phonetic association. कभी-कभी क्वेश्चन पूछा जाता है कि आईपीए क्या होता है। ये जो हम फोनेटिक पढ़ रहे हैं ये इंटरनेशनल फोनेटिक एसोसिएशन के द्वारा ही बनाया जाता है, यानी ये इसी से लागू होता है। वोवल साउंड्स इन english, अब हम यहाँ पे वोवल साउंड्स के बारे में और ज़्यादा चर्चा कर रहे हैं। देखिए इन आरपी, आरपी के बारे में भी पूछा जाता है कि आरपी क्या होता है। आरपी का मतलब होता है रिसीव्ड प्रोनाउंसिएशन, प्रोनाउंसिएशन मतलब उच्चारण। देयर इन आरपी मतलब in received pronunciation there are 20 vowels phonemes.
देखो, हमने जब वर्ण पढ़े थे तो वहां पे पढ़े थे कि पांच स्वर होते हैं। अब उन पांच स्वरों से बीस वोवल फोनिम बनते हैं। पांच से बीस कैसे बनते हैं, ये ही हम इस चैप्टर में अध्ययन करने वाले हैं। This can be further divided into two broad categories. अब ये जो बीस है इनको भी हम फिर दो भागों में बांट सकते हैं, यानी पांच स्वरों से बीस ध्वनियां निकलती है और उन बीस ध्वनियों को हम दो भागों में कैसे बांटेंगे? प्योर वोवल। प्योर वोवल से मतलब है जो प्योर है, जिनमें मतलब दो के जोड़े नहीं आएंगे, जो सिर्फ अकेले ही रहेंगे। अब उन प्योर वोवल्स में भी सेवन जो है स्मॉल है, सात जो है वो उनकी ध्वनि जो है वो स्मॉल है और फाइव लार्ज है, पांच ध्वनियाँ जो है लार्ज है, उनकी ध्वनि लंबी होती है और twelve are and diphthongs eight large, और आठ ध्वनियाँ जो है डिप्थोंग है। आप इसको समझिए कि जो बीस वोवल ध्वनियाँ हैं, बीस वोवल फोनिम्स हैं, उनमें से बारह जो है वो तो मोनोथोंग है, यानी जो अकेले रहते हैं, और आठ जो है वो डिप्थोंग है। डिप्थोंग का मतलब अभी हमने पढ़ा था कि जिनमें दो दो वोवल के जोड़े आएंगे वो डिप्थोंग कहलाते हैं। अब यहाँ पे जो बारह है जो प्योर वोवल है, उनमें से सात जो है वो उनकी ध्वनियाँ जो है स्मॉल है, और वो कौन कौन सी ध्वनियाँ हैं, ये सात ध्वनियाँ ये यहाँ पे मैंने दे रखी है, जैसे ई, ए, आई, ओ, उ, अ, अ, ये इस तरह से सात ध्वनियाँ जो है ये स्मॉल है। इसके बाद पांच ध्वनियाँ इनमें से लार्ज है। लार्ज ध्वनियाँ कौन कौन सी है, जैसे आ, ई, उ, ओ, उ, अ, ये पांच ध्वनियाँ इनमें से लॉन्ग है। तो सात और पांच मिलाकर के बारह हो गई। अब डिप्थोंग्स जो है वो आठ है, और ये जो डिप्थोंग्स होते हैं, डिप्थोंग्स आर ऑल लॉन्ग, ये सारे के सारे लॉन्ग होते हैं। डिप्थोंग ध्वनियाँ जो है लॉन्ग ही होती है। The symbol of diphthong has two letters. जो डिप्थोंग के जो सिंबल होते हैं, यानी डिप्थोंग को हम कैसे लिखते हैं, वो सारे के सारे लॉन्ग ध्वनियाँ हैं। यहाँ पर देखिए डिप्थोंग आठ होते हैं, सारे ही लॉन्ग होते हैं और ये इस तरह से लिखे जाते हैं। पहला जो डिप्थोंग है वो है ए, आओ, आई, आओ, उई, ई अ, ए अ, उ अ, ये इस तरह से आठ ध्वनियाँ होती है।
यहाँ पर ये जो है अ है औ, इस तरह से आता है अ उ, इसको बोलते हैं औ। और ये इस तरह से आठ डिप्थोंग ध्वनियाँ हैं, ए ई औ आई औ उई ई अ ए अ और उ अ, ये इस तरह से आठ डिप्थोंग ध्वनियाँ होती है। अब हम सबसे पहले जो स्वर हमारे जो प्योर वोवल है उनके बारे में अध्ययन करते हैं और प्योर वोवल में भी जो हमारे शॉर्ट वोवल्स है उनके बारे में देखिए जो कि सात है। जैसे यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ, सबसे पहले आता है हमारा ई, जो इसको इस तरह से लिखा जाता है। ई की ध्वनि जो होती है, जैसे हिंदी में ई होता है उसकी ध्वनि होती है ई। जैसे यहाँ पे kit, bit, hymen, minute, sit, pit, six. फिर इसके बाद हमारी दूसरी ध्वनि आती है ए, ये शॉर्ट है, जैसे ड्रेस, यहाँ पे ए की ध्वनि है ड्रेस। ड्रेस को हम कैसे लिखेंगे फोनिम में, पहले डी लिख देंगे, फिर आ लिख देंगे ड्रेस, और फिर ये ध्वनि आ जाएगी ए, और फिर एस आ जाएगा, और इस तरह से ये ड्रेस हो जाएगा। Bed, head, many, set, S, ये इस तरह से एक ही ध्वनियाँ हैं। इसके बाद हमारा आता है I, trap, bed, set, axe, cattle, height, ये इन ध्वनियों में आई की ध्वनि है। इसके बाद आता है हमारा ओ, ये शॉर्ट ध्वनि है ओ की, जैसे lot, odd, wash, pot, hot, off, box, got, ये ओ की ध्वनियाँ हैं जो शॉर्ट ध्वनियाँ हैं। और इनके बाद आता है हमारा ऊ, जिसको हम ऊ बोलते हैं, वो ध्वनि ऊ उल्लू वाला, जैसे full, put, book, should, would, इन सब में जो है शॉर्ट ध्वनि है, छोटे ऊ की मात्रा जिसको बोलते हैं वो ध्वनि यहाँ पर है। और इनके बाद आता है हमारा अ, अ, शॉर्ट वाला अ, जिसको हम बीच वाला अ कहते हैं, जैसे कप। अब आपको मान लो कप का फोनिम लिखना है तो के लिखेंगे उसके लिए, फिर अ और फिर पी, इस तरह से आप इसका फोनिम लिखेंगे। ये हो गया कप। इसी तरह से जैसे बट, अगर बट का लिखना है तो बी और फिर ये अ की ध्वनि और ये टी, ये हो गया बट। इस तरह से आप लिखेंगे। मड, लव, ब्लड, ये यहाँ पे अ की ध्वनियाँ है। इसके बाद हमारी सातवें नंबर की जो शॉर्ट ध्वनि है स्वर की, वो है अ, जिसको शॉर्ट अ कहा जाता है, वो है जैसे गो, अबाउ, अबाउट। यहाँ पर हमारी शॉर्ट ध्वनि है। तो ये जो प्योर वोवल थे उनमें से सात शॉर्ट ध्वनियाँ थी। अब उनमें से पांच जो ध्वनियाँ हैं, जो लॉन्ग ध्वनियाँ हैं, जिनको उच्चारण करते समय हमें लंबी आवाज़ निकालनी पड़ेगी, जो पांच ध्वनियाँ हैं वो कौन-कौन सी है, देखिए यहाँ पे हम एक एक अध्ययन करते हैं। ई, जिसे हम बड़ी ई की मात्रा कहते हैं, वो जहाँ पे ये बड़ी की आवाज़ आएगी वहाँ पे आप ऐसे लिख करके ये सिंबल उसका लिखेंगे, जैसे फ्लीस, सी, जैसे आपको सी का लिखना है तो एस लिखेंगे पहले और फिर ये ध्वनि आप यहाँ पे लिखेंगे। ये इसका phonetic transcription होगा। ट्रांसक्रिप्शन मतलब उसको, उसकी ध्वनि को कैसे लिखा जाता है, तो ये आप यहाँ पर इस तरह से लिखेंगे। फिर आगे चलते हैं, मशीन, तो यहाँ पे सीन, सीट, चीज, इन सब में लॉन्ग ई की ध्वनि है। दूसरी हमारी लॉन्ग ध्वनि जो है वोवल की, वो है आ। जैसे हम हिंदी में आ लिखते हैं वैसे ही इसका phonetic transcription है। ए लिख करके उसके दो स्टॉप लगा देते हैं। Start, father, cart, arm, card, charm, half. अगर मान लो आपको आर्म लिखना है तो आप कैसे लिखेंगे, ये हो गया आ और ये हो गया म, तो ये आर्म की ध्वनि हो गई। आर्म का मतलब होता है भुजा।
हमारी तीसरी जो लॉन्ग ध्वनि है वो है ओ। इसका उच्चारण ओ होता है और जिसको हम बोलते हैं ना औ की मात्रा, जिसकी दो बिंदी लगी रह, दो मात्रा लगी रहती है, औ जिसको बोला जाता है वो होता है औ, और इसको इस तरह से लिखा जाता है ये दो, जैसे thought, love, caught, north, war, force, horse, walk, इस तरह से ये लिखा जाता है। सपोज करो आपको वॉक लिखना है, वॉक, तो आप कैसे लिखेंगे? सबसे पहले ये ध्वनि लिखेंगे और फिर के लिखेंगे और ये हो गया वॉक। इसी तरह से अगर आपको हॉर्स लिखना है तो एच लिखेंगे, फिर ये ध्वनि लिखेंगे हॉ, और फिर आर और फिर यस लिखेंगे, ये हो गया हॉर्स। हमारी जो चौथी लॉन्ग ध्वनि है वो है ऊ, जिसे बड़ा ऊ की मात्रा कहते हैं। जैसे ऊ से उल्लू, ऊ से ऊन, तो वो जो ऊ से ऊन की जो मात्रा है उसको अंग्रेजी में जब उसकी उच्चारण होता है तो इस तरह से लिखा जाता है ये, जैसे फूल, टू, रूल, ट्यूब, स्यूट, ये इस तरह से इसका उच्चारण होता है। सपोज करो हमें फूल का लिखना है, फूल का ट्रांसक्रिप्शन करना है, तो ये हो गया फ और ये हो गया फू और ये हो गया ल। इस तरह से हम इसको फूल लिखते हैं। और जब हम ट्रांसक्रिप्शन करते हैं तो इसको दो तिरछी लाइनों से बंद कर देते हैं, तो इससे समझ में आ जाता है कि ये जो वर्ड लिखा हुआ है ये वर्ड नहीं है बल्कि ये वर्ड का साउंड है या फोनिम है। इसके बाद हमारा अंतिम लॉन्ग जो वोवल है वो है अ। अ की ध्वनि जो होती है जिसको लॉन्ग अ कहा जाता है, जैसे हमारे दो बिंदी का अ आता है ना हिंदी में अ, ऐसे यहाँ पे ये लिख करके इसका अ लॉन्ग होता है, लेकिन ये जैसे nurse, stir, learn, refer, fur, bird, curd, ये इस तरह से इनके उच्चारण होंगे। जहाँ पर भी लॉन्ग अ की ध्वनि आएगी उसको इस तरह से लिखा जाएगा। जैसे सपोज करो हमें फर लिखना है, फ, तो ये हो गया फ, और इसके बाद ये इस तरह से लगा दिया और ये हो गया फ। यहाँ पर र लिखने की आपको ज़रूरत नहीं है क्योंकि र का उच्चारण नहीं हो रहा है।
तो ये तो हुई हमारी बारह प्योर वोवल ध्वनियाँ। अब इसके बाद देखिए हमारा डिप्थोंग। डिप्थोंग का मतलब होता है वोवल ग्लिड्स, जहाँ पे दो वोवल एक साथ आते हैं वो वोवल ग्लिड्स कहलाते हैं। यहाँ पर देखिए ए ई, ये वोवल ग्लिड है। जैसे फेस, तो यहाँ पे जब हम फेस लिखेंगे तो ये फ और फिर ए और ई, ये हो गया फे, फेस। इस तरह से हमें ये लिखना पड़ेगा। ये हो गया फेस। जैसे डे, इसको बोलेंगे day, rake, play, page, gate, wait, state, इन सब में ए ई की ध्वनि निहित है। दूसरा हमारा डिप्थोंग है आई, आ ई, जैसे price, ice, high, high, try, five, I, bite, bright, tiger, bye, इन सब में आई की ध्वनि है। इसके बाद आता है ओ ई, ओ ई, ओ और ई, ओए, जैसे चॉइस, बॉय, इसको हम बॉय नहीं कहेंगे, बॉ ई, जॉइन, टॉय, एम्प्लॉय, बॉयल, यहाँ पर ओई की ध्वनि है। चौथी हमारी डिप्थोंग ध्वनि है वो है अ उ, औ, जैसे गाउट, सौ, नो, गौ, गाउट, आउल्ड, ये आउल्ड है, बहुत। इस तरह से हम इसकी ध्वनियों को उच्चारण करेंगे। पांचवी हमारी डिप्थोंग ध्वनि है आ उ, आ और उ, जैसे mouth, now, cow, house, down, vowel. Suppose करो आपको हाउस लिखना है तो ये एच हो गया, फिर ये आ और उ ये हो गया, और फिर एस लिख दिया, ये हो गया हाउस का ट्रांसक्रिप्शन, हाउस। इसके बाद हमारी छठी डिप्थोंग जो है वो है ई अ, ई और अ, जैसे नी अ, ही अ, वियरी, चियर, मियर, क्लियर। इस तरह से हम इनका उच्चारण करेंगे। जैसे आपको चीय लिखना है तो चीय लिखने के लिए पहले तो ये च, फिर ये ध्वनि और फिर ये हो गया ची अ। चिया मतलब खुशी, उसका ट्रांसक्रिप्शन इस तरह से आएगा। इसके बाद सेवन जो डिप्थोंग है हमारा वो है ए और अ, ए अ, जिसमें ए भी है और अ भी है, उन दोनों से मिलके बना है। जैसे square, fair, barrier, air, chair, affair, care. जैसे केयर को हम लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे? के अ, ये इस तरह से क फिर ए और अ, ये हो गया केयर। हमारा जो लास्ट डिप्थोंग है वो इस तरह से है, उ अ, यानी जिसमें उ और अ से मिलकर के बनता है। जैसे पुअ, पु अ, ज्यूरी, ज्यू अ, जैसे यहाँ पे ज फिर उ अ, क्यूअ, प्योर, ड्यूअल, वर्चुअस, ये इस तरह की ध्वनियाँ हैं। सपोज करो आपको पुअर लिखना है, पुअर, तो पी फिर ये यू और फिर ये अ, ये हो गया पु अ। ये हमारे डिप्थोंग थे। जो हमारे 20 वोवल ध्वनियाँ थी, जिनमें से 12 प्योर वोवल है, उन 12 में से 7 शॉर्ट है, 5 लॉन्ग है और 8 डिप्थोंग है जो सारे ही लॉन्ग होते हैं। अब उनके बाद हमारे आते हैं कंसोनेंट्स ध्वनियाँ। कंसोनेंट्स यानी व्यंजन ध्वनियाँ, जिनको हम व्यंजन कहते हैं। हमारे जो 21 व्यंजन हैं उनसे मिलकर के ये ध्वनियाँ बनती है और ये चॉइस होती है। कंसोनेंट्स ध्वनियाँ चॉइस होती है क्योंकि 20 ध्वनियाँ होती है वोवल और चॉइस होती है कंसोनेंट, और दोनों मिलाकर के होती है 44। अब देखिए पी, पी जो है जैसे पेन, कॉपी, हैपन, पैरट, जहां भी आएगा पी वहां पे इस तरह से आप लिखेंगे पेट, पेपर, ये इस तरह से पी ध्वनि आती है। फिर आती है बी, बी की ध्वनि जैसे back, baby, job, bag, table, बब, बबल, इन सब में बी की ध्वनि है। इसके बाद आती है हमारी T, T, tight, button, take, step. फिर आता है डी, डे, जहाँ भी हमें लिखना पड़ेगा, जैसे डे लिखना है तो हमारा सबसे पहला जो होगा वो डी होगा, फिर ए ई डे ई, ए और ई, ये हो जाएगा डे, इसको हम इस तरह से लिख देंगे।
Ladder, odd, did, deep, daily, इनमें सब में डी है। फिर है के, जैसे key, clock, school, cat, keep. इसके बाद हमारा G, get, giggle, ghost, begin, gate. फिर आता है च। देखो ऐसा साउंड आपने, ऐसा वर्ण आपने देखा नहीं होगा। टी और एस से मिलकर के बनता है च। जैसे church, match, nature, chair, chess. जहां पे च की ध्वनि होगी वहां पे आपको इस तरह का phonetic transcription लिखना पड़ेगा। चर्च, जैसे चर्च लिखना है तो आपको पहले ये च और फिर अ और फिर फिर च लिखना पड़ेगा, तब जाके ये होएगा चर्च। इसी तरह से डी की ध्वनि जो है वो यहाँ पे है जज, एज, सोल्जर, ये जी की ध्वनि है, सोल्जर, जंप, इसका उच्चारण ये इस तरह से लिखा जाता है ज। ज जो होता है यहाँ पे ये एक साथ आता है, ये डी और ये जी, ये इस तरह से आता है। ये डी और जेड दोनों को साथ लिखते हैं तब ये ज होता है। जैसे जज, तो डी और जेड ये ज हो गया, फिर अ और फिर वापस ज, जज। जैसे एज, सोल्जर, जंप, ये इस तरह का आएगा जे। ये यहाँ पर डी और जेड अलग अलग हो गया था, ये अलग अलग नहीं है, डी और जेड एक साथ आता है तब जाके ज बनता है। ज जो जज में जो ज आता है वो वाला ज। इसके बाद आता है फ, जैसे fate, coffee, rough, photo, face. फिर वो आता है view, heavy, move, van, nephew. फिर हमारा एक नया वर्ण यहाँ पे आता है जिसकी साउंड है ये थीटा जैसा इसका सिंबल है, ये होता है थ। जहाँ पे थ की आवाज़ आएगी अंग्रेजी में साउंड, जहाँ पे थ आएगा जैसे थिंग, तो वहाँ पे थ लिखा जाएगा, इस तरह से आता है ये। ऑथर, पथ, थैंक, थीप, ऑथर, इस तरह से यहाँ जो भी आएगा वहाँ पे थ की ध्वनि होगी, ये ध्वनि। फिर आता है द, ये भी एक नया सिंबल है द, जहाँ पे क्योंकि अंग्रेजी में द नहीं होता तो फिर द साउंड के लिए ये इस तरह से लिख करके यूँ काटा जाता है। जैसे दिस, अदर, स्मूथ, देहर, ऐसी ध्वनियों के लिए ये द का प्रयोग होता है। इसके बाद आता है एस, जैसे सून, सीज, सिस्टर, सी, ऐसे साउंड के लिए एस आता है। फिर आता है ज। देखो पहला जो ज आया था वो डी और जेड से मिलकर के बना था, डी और जेड, जैसे जज उसमें, और ये भी ज है लेकिन ये इस तरह की जो साउंड आएगी जैसे zero, music, roses, buzz, opposite, puzzle, इनमें ये वाला ज आता है। इसके बाद आता है हमारा श, जैसे स से श होता है श, उसके लिए आता है जैसे सिप, ये इस तरह से इसका सिंबल है। श, नेशनल, सी, एडमिशन, इनके लिए ये स आता है। ये जो एस होता है उससे थोड़ा सा इसको लंबा इस तरह से खींच दिया जाता है। और इसके बाद आता है एक और ज, तो यहाँ पर हमारे सामने तीन ज हो गए। एक ज जो हमने पहले पढ़ा डी और जेड से मिलकर, दूसरा ज जो हमने ये पढ़ा, और तीसरा ज हमारे पास ये आ गया। तो तीन तरह के ज इसमें आता है और इसमें ये वाले वर्ण आते हैं जैसे प्लेजर, विजन, मिजर, क्लोजर, इस तरह के वर्ण आते हैं। इसके बाद आता है हमारा एच, जैसे hot, hall, ahead, how, hand, hubby, जहाँ भी एच की ध्वनि आएगी वहाँ पर इस तरह का होगा। और इसके बाद आता है हमारा M, more, hammer, some, man, make, meet, amount, जहाँ पे एम की ध्वनि आएगी वहाँ पे इस तरह का सिंबल लिखेंगे। और फिर आता है एन, जैसे nice, no, funny, sun, night, इस तरह से जहाँ भी एन की साउंड होगी वहाँ पे एन लिखा जाएगा। और ये देखिए अब नया एक साउंड आता है ङ, जिसको बोलते हैं ङ। जहाँ भी ङ की ध्वनि होगी, जैसे हिंदी में आता है ङ, ऐसे ही यहाँ पे है जैसे रिंग, Ring, anger, thanks, sung, uncle, king, finger. अब मैं आपको बताता हूँ, जैसे आपको किंग लिखना है तो सबसे पहले आप के लिखेंगे, फिर आई लिखेंगे, फिर ये ध्वनि लिखेंगे और ये हो जाएगा आपका किंग। इस तरह से आपको phonetic transcription लिखना है। इसके बाद आता है हमारा एल। एल की ध्वनि जैसे light, valley, feel, leg, late, subtle. फिर आता है आर, जैसे right, wrong, sorry, arrange, rain. और इसके बाद एक नया जो साउंड है वो है ये। देखो इसको english में जे जैसे दिखाई दे रहा है, लेकिन ये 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 होता है जहाँ पे ये की ध्वनि आएगी, जैसे ये यज्ञ वाला, वैसी यहाँ पे है yet, use, beauty, few, unity, uniform, इनके लिए ये आता है। और फिर आता है व, जैसे wait, one, when, queen, wait, water, whistle. इस तरह से ये हमारे 24 कंसोनेंट साउंड्स बनते हैं। इनमें मोस्ट ऑफ की ध्वनियाँ एक जैसी है, लेकिन कुछ साउंड, कुछ स्वर अलग हैं, जो मैं आपको अलग स्वर हैं उनको एक बार फिर से बता देता हूं कि आपको ये तो याद रखने ही पड़ेंगे। जैसे च है तो च के लिए ये सिंबल आपको याद रखना पड़ेगा। फिर इसी तरह से जैसे ज है, ये जो है डी और जेड से बनता है, ये याद रखना पड़ेगा। इसके बाद जैसे थ है, थ के लिए ये थीटा याद रखना पड़ेगा और द के लिए ये इस तरह से आता है, ये याद रखना पड़ेगा। इसके बाद स जो है दो तरह के होते हैं, जैसे सलजम और षटकोण। तो जहाँ पे श सिप की आवाज़ आती है वहाँ पे ये यस को थोड़ा सा लंबा करके खींच के लिखा जाता है। और फिर इसी तरह से ज जो है वो भी तीन तरह के होते हैं, ज एक ज ये, दूसरा ज ये और तीसरा ज डी और जेड वाला। तो ये तीन तरह के ज यहाँ पे होते हैं, ये आपको याद रखने पड़ेंगे। एक है ङ, ये एन से नीचे थोड़ा सा ऐसे जोड़ दिया जाता है और ये ङ हो जाता है। फिर इत-, इसी तरह से आपके नया साउंड ये जे जैसा है, इसको ये बोलते हैं, ये की ध्वनि जहाँ आएगी वहाँ पे ये लिखा जाता है। अब यहाँ पे आपके पास दो चीज़ें और आपको क्लियर कर दूँ। फॉलिंग टोन अगर सेंटेंस में फॉलिंग टोन है, फॉलिंग टोन मतलब नीचे उतरती हुई टोन, जैसे ही वॉज गोइंग, यहाँ पे गोइंग जो है वो नीचे उतरती हुई आवाज़ में बोला जा रहा है, तो फॉलिंग टोन के लिए ये चिन्ह यहाँ पे दिया जाता है। ये ऊपर जो एपोस्ट्रोफी जैसी लग रही है ये इसके लिए फॉलिंग टोन कहा जाता है। जैसे ही वॉज गोइंग, यानी ही वॉज जोर से बोलेंगे और गोइंग धीरे बोलेंगे, इसको बोलेंगे फॉलिंग टोन। राइजिंग टोन, ऊपर उठती हुई टोन जिसको कहेंगे, पहले धीरे और फिर जोर से, वो कहलाएगी राइजिंग टोन। जैसे कैन यू कम, तो यहाँ पे ये जो नीचे चिन्ह लगा हुआ है इसको बोलते हैं राइजिंग टोन का चिन्ह। फॉलिंग टोन का चिन्ह ऊपर लगता है, राइजिंग टोन का चिन्ह नीचे लगता है। कभी-कभी ये भी पूछ लिया जाता है, इसलिए इस बात को भी ध्यान रखें। फॉलिंग टोन का चिन्ह जो है ऊपर लगेगा, यानी ऊपर से नीचे गिरेगी टोन, और राइजिंग टोन का चिन्ह नीचे लगेगा क्योंकि नीचे से ऊपर उठेगी tone. Thank you students and thank you Google for helping me making this video. Thank you. तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने साथियों को भी शेयर कीजिएगा। Thank you.